सिद्धान्तों की लडाई को लेकर बादल परिवार के खिलाफ मूर्चा खोलने वाले अकाली दल के लहरा से विधायक परमिंदर सिंग धेंटसा ने पूर्व मंत्री नवजोज सिंग सिद्धू की तारिफ में कसीदे पड़ी हैं जी हाँ नवजोज सिंग सिद्धू को पंजाब का हर्मन प्यारा निता बताते धेंटसा ने कहा कि पंजाब की आने वाली राजनीती में नवजोज सिद्धू का बहुत बड़ा और एहम रोल होगा वही बता दे आपको कि बाक्चीत के दोरान धिंसा ने कहा कि नवजोज सिंसिद्धू आगे चल कर क्या फैसला लेते हैं इसका पता तो भविश्य में ही लगेगा परंतु इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि सिद्धू का फैसला पंजाब की राजनी थी और चुनाओं में एहम रोल अदा करेगा इसके साथ ही तक सालियों को नियोता देते धिंसा ने एक प्लेटफॉर्म पर उपर आने के लिए कहा है बता दे आपको कि इसके अलावा धिंसा ने कहा कि अकाली दल को सबसे बड़ा नुकसान बेद्वी के दोशियों के खिलाफ कारेवाई ना करने के कारण हुआ है धिंसा ने कहा कि जब बेद्वी के मामले घटे थे तो तब शिरुमडी अकाली भाजपा की सरकार थी इसलिए इन मामले पर शिरो मरी अकाली दल को सी समय ही माफी मांग लेनी चाहिए थी इसके साथ ही धिंसा ने डेरा प्रमुक को दी गई माफी को भी गलत बताया है डिन्सा ने कहा कि कोई भी व्यक्ति जो गलती करता है वो श्री अकाल तक तुस साहिप से माफी मांग सकता है परंतु माफी देने की एक प्रक्रिया होती है जिसके अंतरगत विचार करके ही सम्मंदित व्यक्ति को माफी दी जाती है SPN 9 News रूम से शुतिक रिपोर्ट